Hello everyone, welcome to my channel Mumma Baby. Being a parents, जैसे ही हमारा बच्चा नाइन या टेंथ मंथ कंप्लीट करता है तो हमारे मन में एक कॉमन सा क्वेश्चन आने लगता है कि हमारा बच्चा चलना कब सीखेगा। और इसी क्वेश्चन से रिलेट बहुत सारी क्वेरीज हमारे दिमाग में घूमने लगती है कि सामने वाला बच्चा हमारे बच्चे के साथ का है पर उसने तो चलना स्टार्ट कर दिया है, तो हमारा बच्चा क्यों नहीं चल रहा है? क्या हमारे बच्चे की ग्रोथ सही हो रही है? क्या हमारे बच्चे में कोई प्रॉब्लम तो नहीं? क्या हमें डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए? सो, मैंने अपनी इस वीडियो में इन्हीं सब क्वेरीज को कवर करते हुए इस क्वेश्चन का डिटेल में आंसर देने की एक छोटी सी कोशिश की है। जो पेरेंट्स इस क्वेश्चन के आंसर की जानकारी चाहते हैं वो इस वीडियो को शुरू से एंड तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहली बात, कभी भी अपने बच्चे को दूसरे के बच्चे के साथ कंपेयर मत कीजिए। According to the general guideline, बच्चों के वॉकिंग का time period between ten to sixteen month होता है। तो जब उन लोगों ने भी बच्चे के वॉकिंग को सिक्स मंथ के डिफ्रेंशिएट में डिस्क्राइब किया है तो आप लोगों को इतनी जल्दी क्यों है? हर बच्चा डिफरेंट है, उसकी ग्रोथ डिफरेंट है। हो सकता है कि किसी बच्चे ने चलना जल्दी शुरू किया है, किसी बच्चे ने बोलना जल्दी शुरू किया है, किसी बच्चे ने खाना जल्दी शुरू किया है, किसी बच्चे ने चीज़ों को समझना जल्दी शुरू किया है। हर बच्चा दूसरे बच्चे से डिफरेंट है। कभी भी कंपेयर करके आप खुद स्ट्रेस मत लीजिए, अपने बच्चे पे स्ट्रेस मत डालिए, क्योंकि जो भी स्ट्रेस आप लेंगे वो आपके बच्चे पे ज़रूर पास ऑन होगा। सो, मैं यहाँ पे आपको ग्रोथ के कुछ ऐसे साइंस बताऊंगी, अगर आपका बच्चा मंथ वाइज इन साइन को शो कर रहा है तो आपका बच्चा बहुत जल्दी चलने वाला है। फर्स्ट, जनरली बच्चे तीन से चार महीने के बीच में रोल अप करना शुरू कर देते हैं। अगर हम बच्चों को टमी टाइम देते हैं तो बच्चों को रोल अप करने में बहुत ज़्यादा आसानी रहती है। बच्चों के रोल अप करने का मतलब ये होता है कि बच्चे समझने लग गए हैं कि हाँ, ये मेरी बॉडी है और इसे अब मुझे ट्विस्ट एंड टर्न करना है। तो बच्चे पलटना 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 शुरू कर देते हैं और ये बच्चे की ग्रोथ के लिए फर्स्ट इनिशिएट होता है। अगर आपका बच्चा तीन से चार मंथ के बीच से रोल अप करना शुरू कर चुका है तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है आप लोगों के लिए। सेकंड, सिटअप। बच्चे जनरली पाँच से आठ महीने के बीच से सिटअप करना शुरू कर देते हैं और छः महीने से बच्चे विदाउट सपोर्ट बैठना शुरू करते हैं। तो अगर आपका बच्चा विदाउट सपोर्ट आसानी से बैठना शुरू कर चुका है तो ये आपके बच्चे की ग्रोथ की तरफ उसका सेकंड स्टेप है। वो अपने बैकबोन के सहारे खुद बैठ पा रहा है, ये बच्चे के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है। थर्ड, क्रोलिंग। अब बच्चे जनरली आठ से दस महीने के बीच से क्रोलिंग स्टार्ट कर देते हैं। क्रोलिंग यानी कि घुटनों के बल चलना। अगर बच्चा क्रोलिंग कर रहा है, आसानी से घुटनों के बल चल रहा है, तो ये बच्चे की ग्रोथ का थर्ड स्टेप है और इसका मतलब है कि बच्चा वॉकिंग की तरफ अपना एक स्टेप इनिशिएट कर चुका है। फोर्थ, पुलअप। बच्चे जनरली किसी चीज़ को पकड़ कर खड़ा होने की कोशिश करते हैं। अगर आपका बच्चा ये कोशिश कर रहा है तो समझ जाइए कि आपका बच्चा वॉकिंग के लिए अपने स्टेप बढ़ा चुका है और वो बहुत मेहनत कर रहा है खड़ा होने के लिए। Fifth, standing up. Initial stage पे बच्चे आठ से दस सेकंड, उसके बाद दस से पंद्रह सेकंड और धीरे धीरे उसकी फ्रिक्वेंसी बढ़ा के एक एक या दो दो मिनट तक भी स्टैंडिंग करने लगते हैं। बच्चे आठ से दस महीने के बीच स्टैंडिंग करना शुरू कर देते हैं। बीइंग अ पेरेंट आप उसको सपोर्ट कर सकते हैं, अपना हाथ पकड़वा के बच्चे को स्टैंडिंग अप करवा सकते हैं। आप बच्चे को कोशिश कीजिए कि अगर आज वो दस सेकंड खड़ा हुआ है तो चार दिन बाद आप उसे पंद्रह सेकंड खड़ा कराने की कोशिश कीजिए। इसके लिए पेरेंट्स की इंकरेजमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। और फाइनल स्टेप है क्रूजिंग। क्रूजिंग मतलब कि जब बच्चा एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए किसी चीज़ का सहारा लेता है, यानी कि जब आपका बच्चा टेबल पकड़ पकड़ कर कुर्सी के पास जाने की कोशिश कर रहा है तो वो क्रूजिंग कर रहा है। और ये बच्चे की वॉकिंग के लिए सबसे एंड और इम्पॉर्टेंट स्टेप होता है, क्योंकि अगर एक बार आपके बच्चे ने क्रूजिंग स्टार्ट कर दी तो मतलब आपका बच्चा बहुत जल्दी वॉकिंग स्टार्ट करने वाला है। सो जब भी आपका बच्चा क्रूजिंग स्टार्ट करे सो पेरेंट्स की कोशिश होनी चाहिए कि वो बच्चे को बहुत ज़्यादा इंकरेज करें, तालियां बजा बजा के या अपने पास बुला बुला के टेबल और कुर्सी को थोड़ी डिस्टेंस पे रखें, ताकि जब बच्चा कुर्सी से टेबल की तरफ जाए तो उसे थोड़ा डिस्टेंस मिले चलने के लिए और वो अपने वॉकिंग पे थोड़ा ज़्यादा मजबूत हो जाए। अब अगर आपके बच्चे ने ग्रोथ के ये सब स्टेप आपको शो किए हैं तो मतलब आपके बच्चे में कोई प्रॉब्लम नहीं है और वो बहुत जल्दी वॉकिंग स्टार्ट करने वाला है। हो सकता है बच्चा ये सब स्टेप्स के बाद बारह महीने या सोलहवें महीने में वॉकिंग स्टार्ट करे। इवन कुछ केसेस में तो बच्चे हेल्दी और अच्छे होने के बावजूद भी सत्रह महीने में वॉकिंग स्टार्ट करते हैं, जबकि हमारी जो जनरल गाइडलाइन है वो बारह से सोलह महीने के बीच की है। वॉकिंग बच्चे का एक बहुत मेजर माइलस्टोन होता है उसकी ग्रोथ की तरफ, क्योंकि बच्चा अगर एक बार चलना शुरू करता है तो बस चलता ही जाता है, फिर वो नहीं रुकता। सो बीइंग अ पेरेंट आप बच्चे को इंकरेज कीजिए, सपोर्ट कीजिए चलने में, ना कि स्ट्रेस लेके उस पर बर्डन डालिए कि वो इतने मंथ में चलना स्टार्ट कर दे। आप बच्चे को ऑब्जर्व कीजिए, उसकी ग्रोथ को ऑब्जर्व कीजिए और बच्चा जो भी इनिशिएट ले रहा है उसमें बच्चे की हेल्प कीजिए। इवन आप बच्चे के लिए कुछ टॉयज़ लेके भी उसे बहुत ज़्यादा इंकरेज और मोटिवेट कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपका बच्चा बैठने लग गया है, सिटअप सीख गया है, तो आप बच्चे को डांसिंग डक या कुछ अदर टॉय ला के उसके सामने रख दीजिए, जिसके बच्चा उनके पास आने की कोशिश करे, क्रॉलिंग करने की कोशिश करे। अब आपका बच्चा अगर क्रॉलिंग करना सीख गया है तो आप उसको पुलअप करवाने के लिए कुछ ऊंची जगह पर कोई चीज़ रख दीजिए जिसको देख के बच्चा उसको पकड़ कर उठने की कोशिश करे। तो स्टेप बाय स्टेप बच्चे की ग्रोथ में आप भी सपोर्ट कीजिए उसको ये सब पॉइंट सिखाने के लिए। इस पूरे ग्रोथ में सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट दो ही चीज़ें हैं। फर्स्ट, पेरेंट की इंकरेजमेंट और उनका सपोर्ट, क्योंकि विदाउट पेरेंट के इंकरेजमेंट के और सपोर्ट के बच्चा ये सब इनिशिएट ईजिली नहीं ले पाएगा। अगर आपका सपोर्ट रहा, आपकी इंकरेजमेंट रही, तो बच्चा हर चीज़ के लिए बहुत जल्दी इनिशिएट करेगा और जितनी जल्दी वो इनिशिएट करेगा उतनी जल्दी वो सीखेगा। दूसरा, टमी टाइम। बच्चे को वन मंथ के बाद से ही टमी टाइम देना स्टार्ट कर देना चाहिए। बच्चे के लिए टमी टाइम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बच्चे का जो टमी टाइम है वो उसकी ग्रोथ को थोड़ा फास्ट बना देता है, इसलिए जैसे ही आपका बच्चा वन मंथ कंप्लीट करे उसको टमी टाइम ज़रूर दीजिए। होप इस वीडियो में आपको सब डिटेल्स मिली होंगी। अगर नहीं मिली तो मुझे कमेंट करके बताइए कि मैंने क्या मिस कर दिया है। मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल मत भूलिए। सो मैं आगे भी आप लोगों के लिए ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस बनाती रहूँगी। Thank you.